Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही tasty and healthy recipe instant matar paneer without oil. तो वीडियो देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और हाँ दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो please like, share and comment करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं विदाउट ऑयल मटर पनीर रेसिपी हमेशा की तरह एक नए अंदाज में। तो फ्रेंड्स, मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले रेडी करेंगे हम इसका एक मसाला। तो यहाँ हमने लिया है एक प्याज, दो टमाटर, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन की कली। इन्हें हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ हमने ये कढ़ाई गरम कर ली है और यहाँ हम ऑयल या घी किसी का भी यूज़ नहीं करेंगे। तो इसमें हम डालेंगे साबुत मसाले जैसे दो तेज पत्ते, दो लौंग, दो हरी इलायची और एक बड़ी इलायची, साथ में दालचीनी स्टिक। इन्हें हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो ये हल्के रोस्ट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे ये मसाला जो कि हमने मिक्सी में ग्राइंड किया है। प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च सभी हमने एक साथ ही मिक्सी में पीस किए हैं। अब इन्हें भी हम इस तरह से चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि इनका कच्चापन ना निकल जाए। तो अब हम इसे दो मिनट के लिए ढककर पकने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए मसाला थोड़ा पक गया है। अदरक, लहसुन और खड़े मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब इसी वक्त हम इसमें डाल देंगे एक कप हाफ बॉइल्ड मटर। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं और मिक्स कर देंगे। साथ ही डाल देंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच देगी मिर्च और मिक्स करके रख देंगे दो मिनट के लिए ढककर, जिससे हमारी मटर भी जल्दी से पक जाए और मसाले का कलर और भी अच्छा आए। तो ये देखिए मटर हमारे पक गए हैं। अब डाल देंगे इसमें सभी सूखे मसाले। एक चम्मच किचन किंग मसाला, एक चम्मच मीट मसाला जो कि वेजिटेरियन है, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी और थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे हमारा ये मसाला अच्छे से भुन जाए। तो दो मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे, क्योंकि हमने यहाँ ऑयल का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। तो अगर आपका मसाला जलने लगे तो थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पानी ऐड कर सकते हैं, जिससे हमारे मसाले अच्छे से रोस्ट हो जाएं। तो दो मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं। ये देखिए मसालों ने अपना कलर और खुशबू दोनों ही छोड़ दिया है।
अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी पाउडर, थोड़े से अदरक के जूलियंस और मिक्स कर देंगे। अगर मसाला नीचे लग रहा है तो थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर सकते हैं और अब थोड़ी देर और पकाएँगे। और अब ये 200 ग्राम्स पनीर है जो कि हमने क्यूब्स में कट कर लिया है। इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक मिनट पकाने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। और रख देंगे दो मिनट के लिए स्लो हीट पर पकने के लिए। तो ये देखिए, ज़ीरो ऑयल मटर पनीर एकदम रेडी है। अब इसकी लुक और खुशबू को और बढ़ाने के लिए डाल देंगे इसमें ये कटा हुआ हरा धनिया और रख देंगे एक मिनट के लिए ढककर। लग रही है ना ये विदाउट ऑयल मटर पनीर बहुत ही टेस्टी। तो चलिए कर लेते हैं इसे सर्व गर्मा गर्म। तो लीजिए, तैयार है विदाउट ऑयल मटर पनीर। ये देखने में जितनी औसम लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी भी है। तो आप भी जल्दी से ट्राई कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको मेरी ये हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी। तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ एक और नए अंदाज में आपके अपने चैनल पर। तब तक के लिए बाय।